ओम शांति। 25/9/2024 के साकार अनमोल धारणा युक्त ईश्वरीय महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, बेहद की स्कॉलरशिप लेनी है तो अभ्यास करो। एक बाप के सिवाय और कोई भी याद ना आए। अभ्यास करें, एक बाप के सिवाय और कोई भी याद ना आए। क्वेश्चन है, बाप का बनने के बाद भी यदि खुशी नहीं रहती उसका कारण क्या है? भगवान के बन गए, अपना उसने बना लिया, सब कुछ उस पर न्योछावर कर दिया, फिर भी खुशी नहीं रहती, उसका कारण क्या है? आंसर है, पहली बात, बुद्धि में पूरा ज्ञान नहीं रहता। दूसरी बात, बाप को यथार्थ रीति याद नहीं करते, याद ना करने के कारण माया धोखा दे देती है, इसलिए खुशी नहीं रहती। तुम बच्चों की बुद्धि में नशा रहे, बाप हमें विश्व का मालिक बनाते हैं, तो सदा उल्लास और खुशी रहे। बाप का जो वर्षा है, पवित्रता, सुख और शांति, इसमें फुल बनो तो खुशी रहेगी। बाबा का वर्षा संगम युग का है पवित्रता, और पवित्रता सुख शांति की जननी है। तो बाबा ने कहा पवित्रता, सुख शांति, इसमें फुल बनो तो खुशी रहेगी। ओम शांति। ओम शांति का अर्थ तो बच्चों को अच्छी रीति मालूम है। मैं आत्मा हूँ, ये मेरा शरीर है, ये अच्छी रीति याद करो। भगवान माना आत्माओं का बाप हमको पढ़ाते हैं, ऐसे कभी सुना है? वह तो समझते हैं श्री कृष्ण पढ़ाते हैं, परंतु उनका भी तो नाम रूप है ना। यह तो पढ़ाने वाला है निराकार बाप। आत्मा सुनती है और परमात्मा सुनाते हैं, यह नई बात है ना। विनाश तो होने का ही है ना। एक है विनाश काले विपरीत बुद्धि, दूसरे हैं विनाश काले प्रीत बुद्धि। आगे तुम भी कहते थे ईश्वर सर्वव्यापी हैं, पत्थर भीतर में है। इन सब बातों को अच्छी रीति समझना है। यह तो समझाया है, आत्मा अविनाशी है, शरीर विनाशी है, आत्मा कभी घटती बढ़ती नहीं। वह है इतनी छोटी आत्मा, इतनी छोटी आत्मा ही चौरासी जन्म लेकर सारा पार्ट बजाती है। आत्मा शरीर को चलाती है।
ऊंचे ते ऊंच बाप पढ़ाते हैं तो जरूर मर्तबा भी ऊंच ही मिलेगा ना। आत्मा ही पढ़कर मर्तबा पाती है, आत्मा कोई देखी नहीं जाती। बहुत कोशिश करते हैं कि देखें आत्मा कैसे आती है, कहाँ से निकलती है, परंतु मालूम नहीं पड़ता। करके कोई देखे भी तो समझ नहीं सकेंगे। यह तो तुम समझते हो आत्मा ही शरीर में निवास करती है, आत्मा अलग है, जीव अलग है। आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती, जीव छोटे से बड़ा होता है। आत्मा ही पतित और पावन बनती है। आत्मा ही बाप को बुलाती है, हे पतित पावन आओ। बाबा को बुलाते हैं, हे पतित आत्माओं को पावन बनाने वाले बाबा आओ। यह भी समझा है सभी आत्माएं सीताएं हैं और वह राम ब्राइड ग्रूम एक है। वो लोग फिर सभी को ब्राइड ग्रूम कह देते हैं। अब ब्राइड्स सब में प्रवेश करे, ब्राइड ग्रूम सब में प्रवेश करे, यह तो हो नहीं सकता। यह बुद्धि में उल्टा ज्ञान होने कारण ही नीचे गिरते आई हैं, क्योंकि बहुत ग्लानि करते हैं, पाप करते हैं, डिफेम करते हैं। बाप की याद बहुत, हाँ, बाप की बहुत ही भारी निंदा की है। बच्चे कभी बाप की ग्लानि करेंगे क्या? परंतु आजकल बिगड़ते हैं तो बाप को भी गाली देने लगते हैं। यह तो है बेहद का बाप। आत्मा ही बेहद के बाप की ग्लानि करती है। बाबा आप कचमच अवतार हो। श्री कृष्ण की भी धर्म ग्लानि की है। रानियों को भगाया, यह किया, माखन चुराया। अब माखन आदि चुराने की उनको क्या दरकार पड़ी है? कितनी तमो प्रधान बुद्धि बन पड़ी है। बाप कहते हैं मैं आकर तुमको पावन बनाने की बहुत सहज युक्ति बताता हूँ। बाप है ही पतित पावन सर्वशक्तिमान अथॉरिटी। जैसे साधु संत आदि जो भी हैं उनको शास्त्रों की अथॉरिटी कहते हैं। शंकराचार्य को भी वेदों शास्त्रों आदि की अथॉरिटी कहेंगे। उनका कितना भबका होता है। शिवाचार्य का तो कोई भबका नहीं।
इनके साथ कोई पलटन नहीं है। यह तो बैठ सभी वेदों शास्त्रों का सार सुनाते हैं। अगर शिव बाबा भबका दिखाए तो पहले इनका ब्रह्मा का भी भबका चाहिए, परंतु नहीं, ब्रह्मा बाबा तो कितने साधारण थे, धोती कुर्ता पहनते थे, तो उनका कोई भबका नहीं। बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों का सर्वेंट हूँ। बाप इनमें प्रवेश कर बच्चों को समझाते हैं कि बच्चे तुम पतित बने हो, तुम पावन बन चौरासी जन्मों के बाद पतित बन गए। इनकी ही हिस्ट्री ज्योग्राफी फिर से रिपीट होती है। इन्होंने ही चौरासी जन्म भोगे हैं, फिर उन्हों को ही सतो प्रधान युक्ति, सतो प्रधान बनने की युक्ति बताते हैं। बाप है ही सर्वशक्तिमान, शिव बाबा सर्वशक्तिमान है। ब्रह्मा द्वारा सभी वेदों शास्त्रों का सार समझाते हैं। चित्र में ब्रह्मा को शास्त्र दिखाते हैं, परंतु वास्तव में शास्त्रों आदि की बात है नहीं। ना बाबा के पास शास्त्र हैं, ना इनके पास, ना तुम्हारे पास शास्त्र हैं। यह तो तुमको नित्य नई नई बातें सुनाते हैं। यह तो जानते हो कि सभी भक्ति मार्ग के शास्त्र हैं। मैं कोई शास्त्र थोड़ी सुनाता हूँ, मैं तो तुमको मुख से सुनाता हूँ। शिव बाबा ओरली सुनाते हैं ब्रह्मा मुख के द्वारा। अव्यक्त बाप दादा आते थे, वो भी ओरली सुनाते थे दादी गुलजार जी के द्वारा। कोई बुक लेकर के, शास्त्र लेकर के ये नहीं सुनाते थे। तो बाबा कहते ये तो जानते हो कि सभी भक्ति मार्ग के शास्त्र हैं, मैं तो कोई शास्त्र सुनाता ही नहीं हूँ, मैं तो तुमको मुख से सुनाता हूँ, तुमको राजयोग सिखाता हूँ, जिसका फिर भक्ति मार्ग में नाम गीता रख दिया है। मेरे पास व तुम्हारे पास कोई गीता आदि है क्या? ये तो पढ़ाई है। पढ़ाई में अध्याय श्लोक आदि थोड़ी होते हैं। मैं तुम बच्चों को पढ़ाता हूँ, हूबहू कल्प कल्प ऐसे ही पढ़ाता रहूँगा। कितनी सहज बात समझाता हूँ। अपने को आत्मा समझो, ये शरीर तो मिट्टी हो जाता है, आत्मा अविनाशी है। शरीर तो घड़ी घड़ी जलता रहता है, आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। तो बाप कहते हैं मैं तो एक ही बार आता हूँ। शिवरात्रि मनाते भी हैं। वास्तव में होना चाहिए शिव जयंती, शिव का रीइंकार्नेशन होता है, अलौकिक जन्म। परंतु जयंती कहने से माता के गर्भ से जन्म हो जाता है।
इसलिए शिवरात्रि कहते हैं। कलयुगी रात्रि अज्ञान का अंधकार जब हो जाता है तब शिव बाबा प्रजापिता ब्रह्मा के तन में आते हैं, तो इसलिए शिवरात्रि कहते हैं। जयंती माना तो वो समझते हैं कोई माँ के गर्भ से जन्म लिया, पर शिव बाबा जन्म मरण के चक्कर में नहीं आते हैं। शिव बाबा का तो रीइंकार्नेशन अर्थात ब्रह्मा के द्वारा लोन लिया हुआ शरीर उनके द्वारा शिव बाबा ज्ञान सुनाते हैं। द्वापर कलयुग की रात्रि में मेरे को ढूंढते हैं, कहते हैं ईश्वर सर्वव्यापी है तो तेरे में भी है ना, फिर धक्के क्यों खा <laughs> बाबा कहते धक्के क्यों खाते हो, एकदम जैसे देवता से आसुरी संप्रदाय बन जाते हो। देवता ही कभी शराब पीते हैं क्या? वही आत्माएं फिर गिरी हैं तो शराब आदि पीने लग पड़ी हैं। बाप कहते हैं अब इस पुरानी दुनिया का विनाश भी जरूर होना है। पुरानी दुनिया में है अनेक धर्म, नई दुनिया में एक धर्म, एक से अनेक धर्म हुए, फिर एक जरूर होना है। मनुष्य तो कह देते हैं कलयुग अभी चालीस हजार वर्ष और हैं, इसको कहा जाता है घोर अंधियारा। ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। मनुष्यों में बहुत अज्ञान है। बाप ज्ञान सूर्य ज्ञान सागर आते हैं तो तुम्हारा भक्ति मार्ग का अज्ञान मिट जाता है। तुम बाप को याद करते करते पवित्र बन जाते हो, खाद निकल जाती है। तो यह है योग अग्नि। काम अग्नि काला बना देती है। योग अग्नि अर्थात शिव बाबा की याद गोरा बनाती है। श्री कृष्ण का नाम भी रखा है श्याम सुंदर, परंतु अर्थ थोड़ी समझते हैं। तो बाप आकर अर्थ समझाते हैं। पहले पहले सतयुग में कितने सुंदर हैं, आत्मा पवित्र सुंदर है तो शरीर भी पवित्र सुंदर लेती है। वहाँ कितना धन दौलत सब कुछ नया होता है, नई धरनी फिर पुरानी होती है। अब इस पुरानी दुनिया का विनाश तो जरूर होना है। खूब तैयारियां हो रही हैं। भारतवासी इतना नहीं समझाते हैं जितना वह समझते हैं कि हम अपने कुल का विनाश कर रहे हैं, कोई प्रेरक है। साइंस द्वारा हम अपना ही विनाश लाते हैं। यह भी समझते हैं क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले पैराडाइज था, इन गॉड गॉडेज का राज्य था, भारत ही प्राचीन था। इस राज्यों से लक्ष्मी नारायण ऐसे बने थे।
वह राजयोग फिर बाप ही सिखला रहे हैं, संन्यासी सिखला न सके। आजकल कितनी ठगी लगी पड़ी है। बाहर में जाकर कहते हैं हम भारत का प्राचीन योग सिखलाते हैं, और फिर कहते हैं अंडा खाओ, शराब आदि, भल पियो, कुछ भी करो। अब ये कैसे राजयोग सिखला सकेंगे? मनुष्य को देवता कैसे बनाएंगे? बाप समझाते हैं आत्मा कितनी ऊंच है, फिर पुनर्जन्म लेते लेते सतो प्रधान से तमो प्रधान बन जाती हैं। अब तुम फिर से स्वर्ग की स्थापना कर रहे हो, वहाँ दूसरा कोई धर्म होता ही नहीं। अब बाप कहते हैं नरक का विनाश तो जरूर होना है। यहाँ तक जो आए हैं वह फिर स्वर्ग में जरूर जाएंगे। शिव बाबा का थोड़ा भी ज्ञान सुना तो स्वर्ग में आएंगे जरूर। फिर जितना पढ़ेंगे, बाप को याद करेंगे, उतना ऊंच पद पाएंगे। अभी विनाश काल तो सबके लिए है। विनाश काले प्रीत बुद्धि जो है, सिवाय बाप के और कोई को याद नहीं करते, वही ऊंच पद पाएंगे। इसको कहा जाता है बेहद की स्कॉलरशिप। इसमें तो रेस करनी चाहिए। यह है ईश्वरीय लॉटरी। एक तो याद, दूसरा दैवी गुण धारण करनी है और राजा रानी बनना है, तो प्रजा भी बनानी है। कोई बहुत प्रजा बनाते, कोई कम प्रजा बनती है सर्विस से। म्यूजियम प्रदर्शनी आदि में ढेर प्रजा बनती है। इस समय तुम पढ़ रहे हो, फिर सूर्यवंशी चंद्रवंशी डिनास्टी में चले जाएंगे। यह है तुम ब्राह्मणों का कुल। बाप ब्राह्मण कुल एडॉप्ट कर उन्हों को पढ़ाते हैं। बाप कहते हैं मैं एक कुल और दो डिनेस्टी बनाता हूँ, सूर्यवंशी महाराजा महारानी, चंद्रवंशी राजा रानी। इन्हों को कहेंगे डबल सिरताज। फिर बाद में जब विकारी राजा होते हैं उनको लाइट का ताज नहीं होता। उन डबल ताज वालों के मंदिर बनाकर उनको पूजते हैं, पवित्र के आगे माथा टेकते हैं। सतयुग में यह बातें होती नहीं। वह है ही पावन दुनिया, वहाँ पतित होते नहीं। उनको कहा जाता है सुख धाम वैसलेस वर्ल्ड। इसको कहा जाता है विशेष वर्ल्ड। एक भी पावन नहीं है। सन्यासी घर बार छोड़ भागते हैं। राजा गोपीचंद का भी मिसाल है ना।
<clears throat> तुम जानते हो कोई भी मनुष्य एक दो की गति सदगति कर नहीं सकते। सर्व का सदगति दाता मैं ही हूँ, मैं आकर सबको पावन बनाता हूँ। एक तो पवित्र बन शांति धाम चले जाएंगे और दूसरे पवित्र बन सुख धाम में जाएंगे। यह है अपवित्र दुख धाम। सतयुग में बीमारी आदि कुछ भी होते नहीं। तुम उस सुख धाम के मालिक थे, फिर रावण राज्य में दुख धाम के मालिक बने हो। तो बाप कहते हैं कल्प कल्प मेरी श्रीमत पर स्वर्ग स्थापन करते हो, नई दुनिया का राज्य लेते हो, फिर पतित नरकवासी बनते हो। देवताएं ही फिर बेकारी बन जाते हैं, वाम मार्ग में गिरते हैं। तो मीठे मीठे बच्चों को बाप आकर के परिचय देते हैं कि मैं एक ही बार पुरुषोत्तम संगम युग पर आता हूँ, मैं युगे युगे तो नहीं आता हूँ, कल्प के संगम युग पर आता हूँ, ना कि युगे युगे। कल्प के संगम युग पर क्यों आता हूँ? क्योंकि नरक को स्वर्ग बनाता हूँ। हर पाँच हजार वर्ष के बाद आता हूँ। कई बच्चे लिखते हैं, बाबा हमको खुशी नहीं रहती, उल्लास नहीं रहता। अरे बाप तुमको विश्व का मालिक बनाते हैं, ऐसे बाप को याद कर तुमको खुशी नहीं रहती। तुम पूरा याद नहीं करते हो, तब खुशी नहीं ठहरती। पति को याद करते खुशी होती है जो पतित बनाते हैं, और जो बाप डबल सिरताजधारी बनाते हैं उनको याद करने से खुशी नहीं होती। बाप के बच्चे बने हो फिर भी कहते हो खुशी नहीं। हाँ, अच्छी बात थोड़ी है। भगवान जो सर्व संबंधी है, ऊंचे से ऊंचा है, सर्वशक्तिमान है, उसे याद करने से खुशी नहीं होती तो किसे याद करने से खुशी होगी? पूरा ज्ञान बुद्धि में नहीं है, याद नहीं करते इसलिए माया धोखा देती है। तो बच्चों को बाप कितनी अच्छी रीति समझाते हैं, कल्प कल्प समझाते हैं। आत्मा ही तो पत्थर बुद्धि मन पड़ी है, उनको पारस बुद्धि बनाता हूँ। नॉलेजफुल बाप ही आकर नॉलेज देते हैं। वह हर बात में फुल है, प्योरिटी में फुल है। शिव बाबा हर बात में फुल, प्योरिटी में फुल, प्यार में फुल, ज्ञान का सागर, सुख का सागर, प्यार का सागर है ना।
ऐसे बाप से तुमको ये वर्षा मिलता है, ऐसे बनने के लिए तुम आते हो। बाकी वह सत्संग आदि तो सब भक्ति मार्ग के हैं, उनमें हम ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं। इसको तो गीता पाठशाला कहा जाता है, वेद पाठशाला तो नहीं होती। गीता से नर से नारायण बनते हो, जरूर बाप ही बनाएंगे। मनुष्य मनुष्य को देवता बना ना सके। बाप बार बार बच्चों को समझाते हैं, बच्चे अपने को आत्मा समझो, तुम कोई देह थोड़ी हो। आत्मा कहती है मैं एक देह छोड़ दूसरी लेती हूँ। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार हैं, जैसे शिव बाबा का कोई भबका नहीं, सर्वेंट बन बच्चों को पढ़ाने के लिए आए हैं, ऐसे बाप समान अथॉरिटी होते हुए भी निरअहंकारी रहना है, पावन बनकर पावन बनाने की सेवा करनी है। सेकंड पॉइंट, विनाश काल के समय ईश्वरीय लॉटरी लेने के लिए प्रीत बुद्धि बन याद में रहने व दैवी गुणों को धारण करने की रेस करनी है। वरदान, शुद्ध संकल्पों के घेराव द्वारा सेफ्टी का अनुभव करने और कराने वाले शक्तिशाली आत्मभाव। स्पष्टीकरण, शक्तिशाली आत्मा वह है जो दृढ़ता की शक्ति द्वारा सेकंड से भी कम समय में व्यर्थ संकल्प, संकल्प को समाप्त कर दे, शुद्ध संकल्प की शक्ति को पहचाने। शुद्ध संकल्प व शक्तिशाली संकल्प बहुत ही कमाल कर सकता है। सिर्फ कोई भी दृढ़ संकल्प करो तो दृढ़ता सफलता को लाएगी। सबके लिए शुद्ध संकल्पों का बंधन घेराव ऐसा बांधो जो कोई थोड़ा भी कमजोर हो उनके लिए भी यह घेराव एक छत्र छाया बन जाए, सेफ्टी का साधन व किला बन जाए। स्लोगन, सबसे श्रेष्ठ भाग्य उनको उनका है जिन्हें डायरेक्ट भगवान द्वारा पालना, पढ़ाई और श्रेष्ठ जीवन की श्रीमत मिलती है। सबसे श्रेष्ठ भाग्य उनका है जिन्हें डायरेक्ट भगवान द्वारा पालना, पढ़ाई और श्रेष्ठ जीवन की श्रीमत मिलती है।
अव्यक्त इशारे हैं, भक्तों को सर्व प्राप्ति कराने का आधार इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिति है। जब स्व, स्वयं इच्छा मात्रम अविद्या हो जाते हो, तभी अन्य आत्माओं की सर्व इच्छाएं पूर्ण कर सकते हो। कोई भी इच्छाएं अपने प्रति नहीं रखो, लेकिन अन्य आत्माओं की इच्छाएं पूर्ण करने का सोचो तो स्वयं स्वतः ही संपन्न बन जाएंगे। ओम शांति।